अपको बता देते थे किया चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं और क्या चीज़ें नहीं तो उनकी महानता से कुछ चीज़ें हम भी आपको बताने जा रहे हैं जिससे आपको जीवन में काफी सीख मिलेगी आचार चानक के भारत के महान विद्वानों में से एक थे चानक के निमानव कल्यान के लिए चानक के नीती की रचना की जिसमें उन्होंने जीवन से जुड़े सभी पहलूं का विस्तार पूर्वक उलेख किया है साथी राजनीती युद और लोगों के साथ बराबरी बनाय रखनी के लिए भी मालक दर्शन दिया है आज भी संकट के समय चानक के नीती का पालन किया जाता है अगर कोई इनसान उनकी नीतीों का पालन करता है तो वो जीवन में आने वाली समस्याओं से बच सकता है साथ ही एक संतुष्ट और सफल जीवन भी व्यतीत कर सकता है इसके अलावा उन्होंने अपने नीती शास्त्र में कुछ ऐसे कामों कर जिक्र किया है जो इनसान को रोजाना सुभा उठकर करना चाहिए ऐसा करने से वो व्यक्ति जीवन में हमेशा उचाईयों को चूता है आई चली जानते हैं वो क्या काम हैं जो सुभा उठकर करना चाहिए आचारे चानक्य के अनुसार अगर आप तरख्की करना चाहते हैं तो सुभा जल्दी उठना चाहिए सुभा जल्दी उठकर अपने सभी कार्यों को समय अनुसार कर लेना चाहिए आचारे के अनुसार ब्रह्मा मुहुरत में उठने वाला हमेशा तरख्की करता है जीवन में सफलता पाने के लिए हमेशा कठिन प्रयास करते रहना चाहिए इसी पर आचारे चानक के कहते हैं कि जो इनसान मेहनत करने से नहीं डरता उसे धनकी कभी कमी नहीं होती इसलिए रोजाना जल्दे उठकर अपने व्यवसाय पर यानि कि अपने काम पर ध्यान लगाना चाहिए आलस जीवन का सबसे बड़ा दुश्मन होता है अगर इनसान कुशल है और आलस उसके भीतर छिपा हुआ है तो उसका कोशल होना वेर्थ हो जाता है यानि कि आवो कितना भी काम करने वाला हो कितना भी महनती हो लेकिन वो सारी चीज़े बेकार है आचारे चानके के अनुसार जीवन में आलस का त्याग कर देना चाहिए यानि कि आलस को छोड़ देना चाहिए तभी सफलता के मार्ग आपके लिए खुलेंगे आचारे चानके कहते हैं कि रोजाना सूरे देव को जल अर्पित करना चाहिए ऐसा करने से जीवन में तरख्य के योग बनने लगते हैं साथ ही सूरेदेव प्रसन होते हैं इसके बाद अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए प्रयास करना चाहिए साथ ही अपने लक्षे के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए ऐसा करने से उस व्यक्ति को मन मुताबिक परिनाम हासिल नहीं होते आचारी चनक के कहते हैं कि सुबह उटकर ध्यान योग वकसरत करनी चाहिए क्योंकि अगर आपका स्वास्त है अच्छा होगा तभी आप अपनी जीवन के प्रति सकरात्मक हो सकेंगे और काम में भी आपका मन लगा रहेगा दोस्तों ये तो वैसे भी कहा जाता है कि इससे आपका मन तो लगा ही रहेगा और आपको काम में भी कोई परिशानी नहीं होगी आपको उर्जा भी मिलती रहेगी तो अमेद करते हैं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा वीडियो को जादा से जादा लाइक करें सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कॉमेंट करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल न भूलें